Hello what's up guys, my name is Vinod Bahadur Thapa. बताना चाहूँगा आज को बहुत ज़्यादा ऑसम होने वाला बिकॉज आज हम देखने जा रहे हैं how to tackle your routes in Express JS. ठीक है, तो आपको बताना चाहूँगा guys, throughout this series हम हमारा रेस्ट एपीआई क्रिएट करने वाले, जो हमारे डेटाबेस पे भी होगा, लाइव होस्ट में भी होगा, आपको पोस्टमैन में भी मिलेगा एंड उस, उसमें सारे सॉर्टिंग एंड फिल्ट्रेशन फंक्शनैलिटीज़ भी होने वाली, तो आपको बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा। ठीक है, so guys throughout this series बने रहिएगा, बहुत मज़ा आने वाला है। तो कल के दिन हमने देखा कि हम हमारे एक्सप्रेस एप्लीकेशन को कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं एंड हम हमारे जो सर्वर उससे कैसे कनेक्ट कर सकते हैं। एंड ऑब्वियस है, yes we are connected, awesome. ठीक है, तो गाइस आज हमें ये देखना है कि ये जो रूट है, कल के दिन अगर आप देखोगे तो हमने जो रूट्स क्रिएट किए हैं तो आप देख सकते हो यूजिंग ऐप डॉट गेट। लेकिन कल के दिन थोड़ा मुश्किल हो सकता है अगर हम बड़े एप्लीकेशन पे जाएंगे तो वहाँ पे मोस्टली लोग राउटर का यूज़ करते हैं, बिकॉज राउटर में वी गेट Controllers, मतलब राउटर एंड Controllers का जो कॉम्बिनेशन से बहुत ही ज़्यादा मजा आता है। It's like your React application में context API with your reducer, जहाँ पे एक आपको बताता है क्या करना है, दूसरा आपका वो काम करके देता है। तो सेम वही है रूट्स एंड कंट्रोलर, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आज इस वीडियो का बहुत अच्छे से देखिएगा एंड कुछ रेफरेंस भी मैं दूंगा अगर आपको थोड़ा समझ नहीं आता, लेकिन आपको ज़रूर समझेगा। तो देखिए मैं बताता हूँ, मैं यहाँ पे चलता हूँ गाइस, मैं टर्मिनल ओपन कर रहा हूँ, फिलहाल इसको मैं क्लोज कर देता हूँ because we need two more folders, one is for our routes and another one is for our controllers. ठीक है, तो मैं एक बार दिखा, सॉरी ये क्या लिख रहा हूँ मैं, डायरेक्टरी लिख देता हूँ। तो अभी फिलहाल आप देख सकते हो सिर्फ नोड अंडरस्कोर मॉड्यूल से एक फोल्डर है, बाकी कुछ नहीं है। देखो डी मतलब डायरेक्टरी, बाकी सब कुछ ऐसी फाइल है। ठीक है, सो मेक डायरेक्टरी में चलता हूँ एंड यहाँ पे let's go with routes. So चलते हैं रूट्स के साथ। परफेक्ट गाइस, एक रूट्स बन के क्रिएट हो चुका है। क्लियर uh, कर देता हूँ, मुझे एक और चाहिए होगा and that is your controllers. तो गाइस सिंपली कंट्रोलर सेव कीजिए तो we have a controller sir. So अब मैं अगर डी आई आर करता हूँ तो आप देखोगे guys we have a controllers and then we have a routes. ठीक है, सो इसको मैं क्लीन कर देता हूँ। तो let's go with under controllers, controllers के अंदर जा चुका हूँ। मुझे एक न्यू फाइल यहाँ पे क्रिएट करना होगा जिसका नाम मैं लिख देता हूँ simply products dot J S. Perfect, ठीक है, इसको एज इट इज रहने दीजिए, या तो आप सिंपली वहीं पे, आई मीन मेरा कहने का मतलब ये है कि आप डायरेक्टली अगर इतनी मेहनत ना करना हो आपको तो आप रूट्स में जाओ, राइट क्लिक करो, न्यू फाइल कर दो, आप यहाँ पे इस तरीके से भी कर सकते हो। It's totally up to you कि आपको क्या पसंद है। मैं इस तरीके से करता हूँ ताकि मैं भूल ना जाऊँ कभी, तो बस एक प्रैक्टिस बनी रहती है। ठीक है, सो हमने दो फोल्डर्स क्रिएट की, उन दोनों फोल्डर्स के अंदर सेम फाइल का नाम हमने पुट कर दिया, कुछ भी रख सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। ठीक है, सो मैं यहाँ पे चलता हूँ क्लीन, नोडमॉन पे हम चलते हैं, sorry not nodemon, N P M run and then dev, क्योंकि हमने स्क्रिप्ट तो कल के दिन मैंने आपको दिखाया था and yeah I am connected, perfect, मतलब कोई प्रॉब्लम नहीं। तो सबसे पहले रूट्स पे चलते, ठीक है। सो रूट्स इट्स लाइक कि हमें किस किस पाथ पे जाना है एंड जब हम वहाँ पे जाएंगे तो हमें क्या करना है वो Controllers बताएगा। तो हम रूट्स क्रिएट कर लेते हैं। तो उसके लिए गाइस सबसे पहले we need to again connect with our Express, ठीक है।
हम बेसिकली एक्सप्रेस को गेट करना पड़ेगा, रिक्वायर करना पड़ेगा, वो बोल लीजिए। Again with from our express only. So हम यहाँ पे चलते हैं एक्सप्रेस, परफेक्ट। सो नाउ इसके अंदर वी गॉट वन इंस्टेंस। तो uh, मैं चलता हूँ const, let's go with router, express dot router के अंदर से हमें मिल जाएगा, परफेक्ट। सो अब मैं अपना जो रूट है वो डिफाइन करने जा रहा हूँ। सबसे पहला मेरा जो रूट होगा, ठीक है, तो मैं यहाँ पे चलता हूँ राउटर डॉट रूट, थोड़ा सा जूम कर देता हूँ आप लोगों के लिए। या I think this is perfect. तो ये मेरा होम पेज, जब भी कोई होम पेज पे जाएगा डॉट गेट, तो मैं एक फंक्शन को कॉल करूंगा कि क्या करना है। कोई अगर होम पेज पे जाएगा तो उसको क्या दिखाना है, अब ये समझ लीजिए। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ सिंपली गेट ऑल प्रोडक्ट्स करके मैं एक फंक्शन को कॉल कर रहा हूँ, परफेक्ट। इसी को ही कॉपी करता हूँ, पेस्ट, एंड एक जानबूझ के मैं टेस्टिंग भी रख रहा हूँ ताकि हम टेस्टिंग भी कर सके उसमें नॉर्मली, ठीक है। गेट ऑल प्रोडक्ट टेस्टिंग करके एक होगा टेस्टिंग जो हम पोस्टमैन पे करेंगे, दूसरे को हम रियल में इंप्लीमेंट करेंगे, ठीक है। एंड या हम हमें इसको एक्सपोर्ट करना ज़रूरी है। एंड हाँ, डायरेक्टली एक सेकेंड पूरा उड़ा दिया मैंने। फिर आपको गाइस यहाँ पे ना इस तरीके से एक्सपोर्ट करना पड़ता है, मॉड्यूल डॉट एक्सपोर्ट्स, हाँ, एंड एस मिस करना, मैंने गलती से एस मिस कर दिया था एंड मैं सोचता रह गया कि हो क्या रहा है यहाँ पे। बस आपको एक्सपोर्ट लिखना है इस तरीके से एंड आपको राउटर पास करना पड़ेगा यहाँ पे। दिस इज इट। तो हमने रूट डिफाइन कर दी है एंड बता दिया कि जब भी कोई इस पे विजिट करेगा लोकल होस्ट कॉलन 5000 फॉरवर्ड स्लैश टेस्टिंग, तो वो इस फंक्शन के पास जाएगा। अब ये जो मेरा फंक्शन है अभी तक मैंने इसको इंपोर्ट नहीं किया है, ना ही मैंने इसको डिफाइन किया है, इट जस्ट मैंने यहाँ पे उसको कॉल किया है, ठीक है। तो अब ये जो दो भी है, मैं आपका प्रोडक्ट्स मेरे बेसिकली Controllers के अंदर मैं जाना चाहूँगा। एंड गाइस यहाँ पे सिंपली मैं उनको डिफाइन करता हूँ, ठीक है। गेट ऑल प्रोडक्ट्स, देखो कितने ऑसम तरीके से आ जाते हैं ऑटोमेटिक, एंड ये बहुत ही ज़्यादा <laughs> सिंपल है। आप समझ लो कि वही आपका एसिंक अवेट एंड यहाँ पे रिक्वेस्ट एंड देन रेस्पॉन्स। तो गाइस बेसिकली ये आप कह लीजिए यही है, ये जो ऐप डॉट गेट में मैंने जो लिखा है उसी को ही मैं थोड़ा सा एडवांस तरीके से यहाँ पे लिख रहा हूँ। ऐप बेसिकली आप देखो ना यहाँ पे ऐप डॉट गेट में ये आपका कौन सा पाथ है एंड देन आप क्या करोगे, तो यहाँ पे वो ये राउटर डॉट रूट ये कौन सा पार्ट है एंड क्या करोगे उसको मैं यहाँ पे डिफाइन कर रहा हूँ। ये सेम वही तो है, ये सिंक रिक्वेस्ट, ये देखो यहाँ पे सेम वही पार्ट अब मैं यहाँ पे करने जा रहा हूँ, ठीक है। अब मैं यहाँ पे क्या कर देता हूँ, रेस्पॉन्स डॉट स्टेटस कि हाँ अगर 200 मीन्स अगर एकदम सब सही होता है तो एक JSON उसको पास कर दो जिसमें मैं एक मैसेज लिख देता हूँ, ठीक है। कुछ भी आप लिख सकते हो, ऐसा कुछ नहीं यहाँ पे। एंड JSON फॉर्मेट है ना ये, I am get all products, कुछ भी लिख सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। Get all products, perfect. And products की स्पेलिंग रॉन्ग है, डेट्स वाई। एंड ये बहुत औसम है कि ऑटोमेटिक सजेशन आ जाता है। हमें कॉपी करता हूँ पेस्ट कर देता हूँ इनवैलिड कैरेक्टर, देखो कितना औसम है ना ये, एंड दोनों का नाम सेम हो गया, तो मैं यहाँ पे टेस्टिंग कर देता हूँ, ऑटोमेटिक आ गया। एंड यहाँ पे भी गाइस मैं इस तरीके से लिख देता हूँ टेस्टिंग, तो हमें पता चल जाएगा कि कौन क्या है कौन क्या नहीं है। अब इन दोनों को मुझे एक्सपोर्ट करना पड़ेगा। सो अगेन चलते हैं module dot exports will be equal to, ये तो दो दो है तो हम इसको इस तरीके से get all products, get all product testing, this is it. ऐसा मेरा काम हो गया। अब ये जो हमने एक्सपोर्ट की है इसको वापस मेरे रूट्स के अंदर जो है यहाँ पे मुझे इसको इंपोर्ट करना है। बेसिकली इंपोर्ट नहीं बोलेंगे, यहाँ रिक्वायर बोलना पड़ेगा। रिएक्ट यूज़ करते तो इंपोर्ट इंपोर्ट आता था वहाँ पे तो, लेकिन यहाँ पे गाइस आपको इस तरीके से get all products, gets all product testing, and अब आपको लिखना पड़ेगा इस तरीके से रिक्वायर। अब आप देखो कहाँ डॉट, दो बार मैंने डॉट प्रेस की है तो मुझे वार्निंग आ गया। इस तरीके से मैं चलता हूँ फॉरवर्ड स्लैश मेरे Controllers मेरे प्रोडक्ट्स, या दिस इज इट। देखो कितनी ईजिली मेरा ये काम हो गया। मेरा रूट्स रेडी है, मेरे Controllers रेडी है। रूट्स का काम क्या है, यूज़र अगर इस पर विजिट करता है तो क्या करना है वो Controllers आपको बताएगा। सिंपली ये मैसेज आ जाएगा, टेस्टिंग में गया तो ये मैसेज आ जाएगा। लेकिन मेरे ऐप को भी तो बताना ज़रूरी है ना कि मैं एक नया रूट्स यूज़ कर रहा हूँ, राउटर को मैंने इंप्लीमेंट कर लिया है ताकि मुझे अब इसकी नीड ना हो। सो गाइस मैं यहाँ पे middleware यूज़ कर देते हैं, या तो आप सिंपली ये कह सकते हो कि लाइक हम राउटर्स और तो सेट राउटर, आप कुछ भी लिख सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। एंड देखो guys it's simply app dot use. अब आपको बेसिकली यहाँ पे पाथ बताना, लाइक लोकल होस्ट आप देख सकते हो कि आ, मैं अगर यहाँ पे चलता हूँ तो लोकल होस्ट ये जो भी है उसके बाद आपको क्या चाहिए, उसके बाद मुझे चाहिए होगा simply forward slash A P I forward slash products, ठीक है, forward slash products and spelling बस आपको सही लिखना है, कॉमा। अब ये वाला जो पार्ट है, अभी मेरा ये जो रूट्स है बेसिकली जो राउटर में जो मैंने रूट्स को डिफाइन किया है मुझे यहाँ पे उसको अब गेट करना है, ठीक है। सो कॉन्स्ट मैं लिख देता हूँ इस तरीके से सिंपली प्रोडक्ट्स अंडरस्कोर रूट्स, ठीक है, आप कुछ भी लिख सकते हो, will be equal to, and again आपको वही रिक्वायर, यहाँ पे वही है गाइस, सिर्फ आपको रिक्वायर रिक्वायर करते जाना है। And we have our routes forward slash C, this is it. तो ये जो रूट है आपको कॉपी करके यहाँ पे मेंशन कर देना है, दिस इज इट। तो पहले क्या था कि ऐप डॉट गेट में अगर कोई लोकल होस्ट 5000 पे जाता तो हम उसको ये दिखाते थे, बट नाउ अब हमने कर लिया इसको यूज, राइट। तो अब क्या होगा कि अब कोई भी लोकल होस्ट फॉरवर्ड स्लैश के बाद अगर API and then products लिखता है तो वो वहां पे चला जाएगा उस जगह पे, ठीक है। तो अब क्या होगा गाइस, कोई भी, ठीक है, लोकल होस्ट मैं आपको बताता हूँ करके, देखो इसको, इसको तो फिलहाल मैं कॉपी करूंगा एंड मुझे एक बार ये देखना है चल रहा है, जी हाँ गाइस सब कुछ सही है। देखो आई होप जूम करके दिखा रहा हूँ मैं, अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ एंटर हिट करूंगा तो गाइस यही आएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं क्योंकि ये तो है। लेकिन अगर अब मैं API forward slash product करके एंटर हिट करता हूँ तो आप देख सकते हो कि और एक सेकेंड डबल हो गया यहाँ पे, मैं इसको हटा के ऑलराइट, तो आप देखो गाइस मैसेज मुझे आ गया, मुझे जेसन फॉर्मेट में मेरा डेटा आ गया। तो इट्स लाइक कि मुझे मेरा एपीआई आ गया। फिलहाल आप इसको एक एपीआई ही समझ लीजिए कि एपीआई आ गया है। एंड वहीं अगर आपको याद होगा कि ये जो मेरा रूट्स है, ठीक है, ये देखो यहाँ पे प्रोडक्ट अंडरस्कोर जो मेरा रूट्स है, ये देखो गेट ऑल प्रोडक्ट्स। एंड दूसरा अगर मैं टेस्टिंग को भी यूज़ कर लेता हूँ, अगर मैं यहाँ पे टेस्टिंग भी यूज़ कर लूँगा तो I am get all product testing. So basically इसका एंड इसका जो डेटा हमने यहाँ पे मेंशन किया था वो मुझे वहाँ पे आ चुका है कितनी ईजिली। सो गाइस हमारा राउटर जो है बेसिकली एपीआई का वो भी सेट हो चुका है। तो कल के वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा कि अब आप इसको पोस्टमैन में कैसे इंप्लीमेंट कर सकते हो एंड आपको बहुत कुछ मज़ा आने वाला है एंड लिटरली आपको बहुत ज़्यादा मज़ा आने वाला है। सो गाइस आपको कैसा लगा आज का वीडियो नीचे कमेंट करके जरूर बताना। हम बहुत करीब पहुंचते जा रहे हैं अपना खुद का एक रेस्ट एपीआई क्रिएट करने से, ठीक है। एंड एट द एंड में आप बहुत ज़्यादा आपको मज़ा आने वाला है, आपकी लाइफ बहुत ज़्यादा ईजी हो जाएगी, आप और कॉन्फिडेंट फील करोगे। सो गाइस इसी बात पे बताना चाहूँगा, Source code तो मैं बिल्कुल फ्री में प्रोवाइड कर ही रहा हूँ, प्लीज़ उसी के बदले आप मेरे चैनल Thapa Technical को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। नेक्स्ट टारगेट 1 मिलियन सब्सक्राइबर है। मिलता हूँ मैं आपको कल के वीडियो में। Till then guys, thank you so much, take care.